तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज मेरे YouTube channel engineer वाले व्लॉग्स में। तो दोस्तों, आज मैं आपको ट्रांसफार्मर का कोर भरना बताऊंगा कि उसे कैसे भरा जाता है। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों।
तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि कोर कैसे भरा जाता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखिए, ये सात नंबर कोर है जो कि इसे ई कहा जाता है और इसे आई कहा जाता है, और ये एक कॉयल है दोस्तों। तो इसे कैसे भरा जाएगा ये मैं आज आपको बताता हूँ। तो दोस्तों इसको भरने में बहुत ज़्यादा काम नहीं है, इसको आप आराम से भर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से आपको दो पत्ती लेनी है और दो पत्ती लेके इसमें इस साइड से और उस साइड से, दोनों साइड से डालनी है। और पत्ती को आप एक बार देख लीजिए आपस में बैठा करके कि पत्ती का छेद एकदम परफेक्टली हो, क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि पत्ती के बीच में छेद नहीं होते हैं या तो ऊपर नीचे हो जाता है तो थोड़ी दिक्कत होती है, तो बहुत ही कमी हो ऐसा होता है। तो इस तरह से आपको कोर बैठाते जाना है और कोर को आपको ऊपर से नीचे रखना, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, आपको ऊपर से, क्योंकि नीचे से आपको बैठाने में कभी-कभी ऐसा होता है कि कोर आपस में जा कर के फंस जाते हैं, इसलिए कोर को हमेशा ऊपर से नीचे रखें। तो इस तरह से आपको कोर भरना है। तो दोस्तों स्वागत है आप सबका आज मेरे YouTube channel engineer वाले व्लॉग्स में। तो दोस्तों आज काफ़ी दिनों बाद मैं वीडियो आपको बना करके दिखा रहा हूँ, काफ़ी दिनों से वीडियो मैं बना नहीं पा रहा था। तो दोस्तों आपको आज मैं कोर ट्रांसफार्मर कैसे बनाया जाता है, उसकी कोर को कैसे भरा जाएगा वो मैं आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो में बने रहे दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, देखिए इस तरह से कॉयल के कोर को भरा जाता है और बस आपको दो दो कोर इधर से और उधर से भरने हैं। और आपको ध्यान देना है दोस्तों, कॉयल कोर आपस में फंसे ना, नहीं तो फिर आई डालने में आपको प्रॉब्लम होगी। तो दोस्तों आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, बस इसी प्रकार से आपको कोर भरते जाना है। और जब कोर भर जाएगा तो मैं आपको बताऊंगा इसे टाइट कैसे किया जाता है परफेक्टली, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो कि टाइट करने में उनको दिक्कत होती है, तो मैं वो तरीका भी आपको आज बताऊंगा कि टाइट उसे कैसे किया जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कोर काफ़ी हद तक भरा जा चुका है, थोड़ा सा और बचा है, वो भी भर जाएगा जल्दी। और उसे भरने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो आप लोग कैसा लगता है, अगर मेरा वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें दोस्तों, और अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरह से सारे कोर को भर लिए गए हैं दोस्तों। अब ऊपर के कुछ कोर बचे हुए हैं दोस्तों, उसको भरने के लिए कुछ टिप्स हैं जो कि मैं आपको दिखाऊंगा कि आगे वो प्रॉब्लम ना करे या कोर आपस में फंसे ना। तो जैसे कि दोस्तों आपने देखा कि कोर थोड़ा सा दिक्कत कर रहा था भरने में, तो आपको इस तरह से आई लगा देनी है दोस्तों, क्योंकि आप दोनों साइड के तो देख सकते हैं कि मेरा ऊपर से बैठ रहा है, लेकिन बीच वाला पोर्शन आप नहीं देख पाएंगे कि वो बैठ पा रहा है कि नहीं। तो इस तरह से आपको आई लगा देनी है और आई के सपोर्ट से आपका हमेशा कोर ऊपर ही जाएगा, नीचे नहीं जाएगा। तो देखिए दोस्तों किस तरह से मैंने आसानी से इस तरह से आपको कोर भर के दिखाया। और अब बारी आई दोस्तों इसके टाइट करने की। तो इसे टाइट करने के लिए दोस्तों क्या किया जाएगा वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए कोर पूरी तरह से भरा जा चुका है। अब आई को निकाल करके इसमें अगर कोर और भरा जा रहा है, अगर भर गया, देखिए दोस्तों ये भी कोर भर गया। अब दोस्तों इसे टाइट करने के लिए आपको कुछ करना नहीं है दोस्तों। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दो दो पत्ती आपको एक साथ भरनी है, तो दो दो पत्ती आपने भर ली। और आपको करना क्या है, चार पत्ती और ले लेना है दोस्तों। अगर आपने अच्छे से टाइट भरी है तो बस चार पत्ती काफ़ी है। चार पत्ती आपको ले करके दोनों के बीच में आपको इस तरह से देखिए, जैसा कि मैं आपको दिखा पा रहा हूँ, इस तरह से बीच में इसको बैठा देना है और दो दो पत्ती उसमें और डाल देनी है। यानी कुल टोटल मैंने छः पत्ती इसमें लगाई है। और ये देखिए इस तरह से आप इसे पुश कर देंगे आराम से, बहुत ही आराम से टाइट हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कोर पूरी तरह से टाइट हो गया दोस्तों। और इसके बीच में जो खाली है उसमें ज़्यादा आई भरा जाएगा। और ये देखिए अब मैं आई भर रहा हूँ। तो आई भरने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो लास्ट का जो आपका शुरू का और लास्ट का होता है उसमें आप दो पत्ती फंसा लीजिए, क्योंकि बाद में फंसाने में दिक्कत होती है, क्योंकि वो बाइबिन के बीच में होती है। तो इस तरह से आपको आई भी भरना है। जैसा कि आप देख सकते हैं दो दो आई लेकर के आप बड़े ही आराम से भर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि कोर नया है तो भरने में परेशानी नहीं होती। पुराना कोर होता है तो थोड़ी दिक्कत होती है, जंग लगे होते हैं तो उसमें परेशानी होती है। नए कोर में कोई दिक्कत नहीं होती दोस्तों, बड़े ही आराम से और स्मूथ तरीके से कोर को भरा जा सकता है दोस्तों। और अगर आपको कोर भरने में दिक्कत हो तो आप ये देख सकते हैं, जैसे कि पेचकस की सहायता से भी कोर भरा जा सकता है, क्योंकि कुछ कोर भरने के बाद मुंह बंद होने लगते हैं। तो आपको बस जहाँ गैप भरना है कोर वहाँ पे आपको पेचकस फंसाना है और फटाफट आई भरते हुए जाना है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और आई भरने के बाद दोस्तों एक साइड से पहले ये देखिए आपको इस तरह से आई भरते हुए जाना है। और बचेगा लास्ट में दोस्तों जिसमें कि बहुत सारे आई, मतलब बहुत सारे क्या, जैसे कि छः या आठ रहे होंगे टाइट करने के लिए, तो उसमें भी आपको भर देना है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इसको भर के आपको अच्छे से मिला लेना है। अब बचे दोस्तों छः या आठ कोर, तो आपको इसमें पहले चार ही डालना है और उसके बीच में फिर से आपको दो कोर और फंसा लेना है कि इकट्ठा कोर डालने में थोड़ी दिक्कत होती है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये देखिए लास्ट का कोर का भी हिस्सा बचा हुआ है, उसे भी भरा जाएगा। और इस तरीके से आपको कोर आई को भी भरना है बारी बारी। उस साइड का मैंने आई आपको भर के दिखा दिया और इस साइड का भी देख लीजिए दोस्तों कैसे भरा जाता है। कोर भरने का तरीका बिल्कुल सेम है। और हाँ, कुछ कोर की क्वालिटी होती है, एक और बहुत ही पत्तीदार कोर आती है, उसको भरने में बहुत ही परेशानी होती है। वो कोर बहुत ही नाम की यूज होती है, नहीं यूज किया जाता उस कोर को। तो इस तरह से देखिए दोस्तों इसमें आप कोर भर सकते हैं।
और दोस्तों कोर भरते भरते आप इसे हल्का हल्का पुश करते हुए, टाइट करते हुए जाएं ताकि आपको इकट्ठा ना टाइट करना पड़े। अगर आप ज़्यादा ऊपर नीचे करके भर रहे हैं तो, और अगर बराबर सेम शेप में भर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप एक बार में ही उसको बैठा सकते हैं, वो भी अच्छे से बैठ जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कोर काफ़ी हद तक पूरा भरा जा चुका है, थोड़े से कोर और बाकी है, थोड़ी देर की इंतज़ार और बाकी है। थोड़ा सा वीडियो आप और देख लिए। और ये देखिए इसको इस तरह से हथौड़ी की सहायता से पीट करके मिला दिया गया है ताकि बाद में परेशानी ना हो इकट्ठा भरने पे, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था। और ये बचा थोड़ा कोर और, ये भी देखिए दोस्तों इसी प्रकार से आपको भर लेनी है। और भरने के बाद दोस्तों इसे कैसे टाइट किया जाएगा, कैसे ठोका जाएगा और कैसे इसके क्लैंप वगैरह लगाए जाएंगे वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये देखिए पूरा कोर इसमें आई जो कि भर लिया गया है। अब इसे अच्छे से पीट करके ठोक करके मिला दिया जाएगा कि गैप कहीं से ना हो और कोर परफेक्टली एकदम आपस में सेट हो जाए। ये देखिए दोस्तों इस तरह से पूरा कोर आपका सेट हो जाएगा। इसको इस तरह से आपको ठोकते हुए जाना है, मिलाते हुए जाना है कि एकदम मुंह इसका बंद हो जाए। जैसा कि आपको दिख पा रहा होगा दोस्तों ई आई के बीच में थोड़ी सी गैप होती है, लेकिन आप उसे अच्छे से मिला देंगे तो वो पूरा पैक हो जाएगा। तो दोस्तों ट्रांसफार्मर बन के रेडी है और ये रहे इसके क्लैंप। अब इसके क्लैंप को कसा जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आपको इसके क्लैंप को लगानी है दोनों साइड से, और इसकी बोल्ट आती है उसी बोल्ट से आपको इसको टाइट कर देना। ये देखिए मैं आपको बोल्ट दिखाता हूँ, ये इसके चार बोल्ट है दोस्तों, इसी चारों बोल्ट से इसे टाइट किया जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से आपको बोल्ट लगानी है दोस्तों। और अगर बोल्ट लगाने में थोड़ा फंसे तो आप इसे थोड़ा सा चोट दे सकते हैं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए इस तरह से आपके बोल्ट इसमें लग जाएंगे और इसे फंसाने के बाद इसे टाइट किया जाएगा दोस्तों। इस तरह से देखिए बोल्ट को लगाया जा रहा है। और थोड़ी बहुत अगर दाएं बाएं कुछ ठोकना हो तो आप ठोक सकते हैं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है इसको ठोकने में। और देखिए इस तरह से आपको एक एक करके चारों बोल्ट फंसा लेनी है और इसे अच्छे से टाइट कर देनी है। तो दोस्तों अब बारी आई इसको टाइट करने की। तो इसे चारों तरफ से आपको बराबर ही टाइट करना है, ऐसा ना हो कि आपने एक साइड से खूब कस दिया एक साइड से खाली छोड़ दिया, तो ऐसा नहीं करना है दोस्तों। आपको चारों तरफ बराबर ही नाप के चलना है कि चारों तरफ से ही बराबर ही कसा रहा है कि एक तरफा एक्साइटेड ना हो, नहीं तो देखने में भी थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा और वर्क तो वो करना ही है। और जो थोड़ी बहुत आपको अगर उभड़ी हुई दिखे तो उसे आप हथौड़ी की सहायता से पीट करके मिला सकते हैं उसका शेप। तो दोस्तों ये ट्रांसफार्मर बन के पूरी तरह से रेडी है।
तो दोस्तों, जैसा कि आप सबने देखा कि ट्रांसफार्मर के कोर को कैसे भरा जाता है दोस्तों, तो मेरा ये वीडियो आप लोग कैसा लगा दोस्तों? अगर मेरा वीडियो पसंद आया दोस्तों तो मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, ताकि आपको और भी वीडियोस मिलते रहें।